नमस्कार, मैं हूं रोहित भामला और आप देख रहे हैं Reporter Ji. वनडे विश्व कप 2023 के टिकटों की कालाबाजारी का आरोप लगाने वाले एक शिकायत के बाद Kolkata Police ने शुक्रवार को सीएबी यानी क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ बंगाल के अधिकारियों को तलब किया है। एक व्यक्ति द्वारा की गई शिकायत भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई ने क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ बंगाल और बुक माई शो के खिलाफ है, जिसने कथित तौर पर टिकटों की कालाबाजारी को बढ़ावा दिया है। सीएबी अधिकारियों को 24 घंटे के भीतर मैदान पुलिस स्टेशन में उपस्थित होने के लिए कहा गया है। शुरुआत में यह खबर फैली थी कि मौजूदा सीएबी अध्यक्ष और भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली के बड़े भाई स्नेहाशीष गांगुली को इस मामले में विशेष रूप से मैदान पुलिस स्टेशन में बुलाया गया है। हालांकि बाद में पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने सीएबी के किसी वरिष्ठ अधिकारी, जिसमें गांगुली भी शामिल थे, को मामले में पूछताछ का सामना करने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि चूंकि सीएबी को इस मामले में एक नोटिस जारी किया गया है और प्रश्नों का एक सेट भेजा गया है और सीएबी का कोई भी शीर्ष अधिकारी उन प्रश्नों का उत्तर देने के लिए मैदान पुलिस स्टेशन में उपस्थित हो सकता है। सूत्रों ने कहा है कि जांच अधिकारियों के पास मूल रूप से इस संबंध में सीएबी अधिकारियों से दो प्रश्न हैं। पहला सवाल यह है कि क्या उन्हें टिकटों की कालाबाजारी के बारे में पहले से कोई जानकारी मिली थी। दूसरा सवाल यह है कि यदि उन्हें इस संबंध में कोई प्रारंभिक चेतावनी मिली थी तो उन्हें उस जानकारी के साथ कानूनी प्रवर्तन एजेंसी के संपर्क क्यों नहीं किया गया। बताया जा रहा है कि पुलिस ने अब तक इस सिलसिले में 16 लोगों को गिरफ्तार किया है और इस कब्जे में कुल चौरानवे टिकट जब्त किए गए हैं। मामले में दो पुलिस स्टेशन में सात एफआईआर दर्ज की गई है। टिकटों की कालाबाजारी का मामला पहली बार तब सामने आया जब शहर पुलिस ने 1 नवंबर की शाम को एक व्यक्ति को 5 नवंबर को होने वाले भारत दक्षिण अफ्रीका मैच के लिए टिकट बेचने की कोशिश करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। बाद में एक व्यक्ति ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। वहीं बीसीसीआई, सीएबी और बुकमाई शो पर वनडे world cup 2023 के टिकटों की कालाबाजारी को बढ़ावा देने का आरोप लगाया गया है। इस रिपोर्ट में इतना ही। आप देखते रहिए Reporter Ji. धन्यवाद।